आज के सेशन में हम जो अपना सांप जो मूव कर रहा है, देखो अभी ये सांप मूव कर रहा है, राइट? वो उसने apple को टच किया ना, लेकिन सांप की लेंथ नहीं बढ़ी। देखो सांप की लेंथ है तीन और तीन छः। आइडियली होना ये चाहिए कि जब ये apple को हिट करता है उसकी लेंथ हो जानी चाहिए सात और ये apple मूव हो जाना चाहिए। तो आज के इस सेशन में हम इतना काम करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हमें करना ये है कि जो गेम में ये प्ले फंक्शन है उसमें जब भी स्ना-, snake apple को बाइट करता है तो उसकी लेंथ बढ़ानी है हमें, तो वो कोलिजन का लॉजिक लिखना पड़ता है। कोई भी गेम प्रोग्रामिंग में कोलिजन का logic is very very common. अब कोलिजन का मतलब क्या है वो समझते हैं। देखो यहाँ पे ये सांप है, ओके। अब सांप ये, चलो ये है अपना सांप और अपना apple है यहाँ पे ये, ठीक है। तो apple की भी वैसे एक्स एंड वाई पोजीशन होती है। देखो apple होता है अल्टीमेटली तो वो ऐसा रेक्टेंगल ही होता है, और उसका जो यहाँ पे एक्स एंड वाई पोजीशन है ना, यहाँ पे उसका एक्स एंड वाई पोजीशन है। तो जब भी, और बाय द वे ये ब्लॉक और apple की साइज तो सेम ही है, तो मैं है ना साइज ऐसी सेम कर देता हूँ। तो जब भी ये रेक्टेंगल और ये रेक्टेंगल दोनों ओवरलैप करेंगे, जब भी सांप का हेड का जो रेक्टेंगल है और ये रेक्टेंगल अगर ओवरलैप करते हैं तो उसका मतलब ये इनका कोलिजन हो गया। तो उसके लिए हम, अम, इज कोलिजन करके एक फंक्शन डिफाइन कर देते हैं, इज, इज कोलिजन अपने इसमें। और ये जो है ना, अ, कोलिजन जो है वो दो पैरामीटर लेगा, एक तो X and Y of first object, तो मतलब apple का एक्स एंड वाई और सांप का एक्स एंड वाई, ठीक है। तो ये आएगा X one Y one, X two Y two, ठीक है। और कोलिजन का जो लॉजिक है वो आप अगर गूगल करोगे तो वो कॉमन लॉजिक है कि दो रेक्टेंगल एक दूसरे को ओवरलैप करते हैं कि नहीं, वो चेक कैसे करें। तो हम ये करेंगे कि x, x one is greater than equal to x two and x one is less than equal to x two plus size.
साइज मतलब फोर्टी, स्नेक और apple दोनों अपने फोर्टी फोर्टी के हैं। ओके, तो हुआ ये कि तुम्हारा जो एक्स वन है, आ, मतलब जैसे समझ लो अपना एक्स वन है सांप, ओके, ये सांप अगर लेट्स से यहाँ पे आ गया मान लो, ओके, मैं ऐसा करता हूँ, थोड़ा सा मैं आपको दिखाने के लिए इसको थोड़ा प्रिसाइज वे में मूव करता हूँ। ये, ये आ गया जैसे यहाँ पे, तो होगा क्या, इसका जो एक्स वन है, ये इसका x one, that x one, अभी तो वाई, ये यहाँ पे तो वाई का फंड आएगा, लेकिन ये एक्स वन है ना, इसके एक्स, दोनों के एक्स वन और एक्स टू सेम है, राइट। एक्स वन ये है, एक्स टू ये है, और ये, ये apple है, मैंने प्रॉपर ड्रॉ नहीं किया लेकिन ये प्रॉपर एफ आएगा ना, तो दोनों के एक्स वन एक्स टू तो सेम हो जाएंगे। लेकिन जो वाई है, इसका वाई यहाँ पे है और वाई वन प्लस साइज करूंगा ना तो यहाँ पे आएगा, तो इसकी वाई वन, वाई वन और वाई वन प्लस साइज के बीच में इसका वाई वन आता है, समझ गए। सेम वे एक्स वन, तो अगर एक्स में, चलो apple अगर यहाँ पे है, हम्म, और मान लो कि ये है apple का हेड, वो मूव हो गया, मान लो नहीं ये यहाँ पे मूव हो गया, तो देखो वाई कोऑर्डिनेट दोनों की सेम ही है, लेकिन इसका एक्स वन जो है यहाँ पे वो इसके एक्स वन प्लस साइज, मतलब साइज मतलब यहाँ पे आएगा, तो ये एक्स वन वो रेंज में आ रहा है, हम वही चेक कर रहे हैं। देखो यहाँ पे वही चेक किया, ओके, और अगर वो हो रहा है तो हमें वाई वन भी चेक करना है। Same logic, if y one and basically यार, यार सच में बताऊं ना तो हम सेम ही कर रहे हैं, एक्स को वाई से रिप्लेस कर दो, ये हो गया तो मतलब कि कोलिजन हो गया, नहीं तो नहीं हुआ। इस कोड को, इस फंक्शन को आप है ना ऐसे ऐसे ही डायरेक्टली कॉल करके डीबग करके वो लॉजिक वेरीफाई कर सकते हो। ओके, तो कोलिजन होने के बाद हमें अपने प्ले फंक्शन में चेक करना है कि सांप और apple का कोलिजन हुआ कि नहीं यहाँ पे। हम्म, अब सांप के पास तो बहुत सारे ब्लॉक्स है, तो हमें सारे ब्लॉक का इसके साथ कोलिजन हमें चेक करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, ऐसे से एक फॉर लूप चला देंगे सांप के जो भी सारे ब्लॉक्स है, और सारे ब्लॉक का सबका हम कोलिजन चेक करेंगे।
वैसे सोचा जाए तो सिर्फ अगर हेड का भी कोलिजन चेक करें ना तो भी चलेगा। हम्म, हेड का कोलिजन चेक करेंगे ना तो भी चलेगा वैसे, लेकिन ठीक है मैं अभी ये लूप चला रहा हूँ, बाद में इसको ऑप्टिमाइज करते हैं। तो हमें चेक करना है कि स्नेक के आई के, ये स्नेक है राइट, उसके एक्स है वाई, इसका कोलिजन apple के एक्स एंड वाई से होता है कि नहीं। Self dot y dot apple dot y अगर हो रहा है तो हमें कुछ करना है अभी के लिए, है ना। हम ऐसा करते हैं, कोलिजन ऐसा कुछ प्रिंट करवा देते हैं। कोलिजन का स्पेलिंग पता नहीं, रॉन्ग शायद, ओके अभी तक के लिए प्रिंट करवाते हैं, दूसरा कोई झंझट नहीं करना है। तो देखो कि मैं यहाँ पे नीचे देख रहा हूँ कि कोलिजन हो रहा है। देखो कोलिजन कोलिजन कोलिजन, देखा जितने ब्लॉक गए ना उसके अंदर से सांप में से कोलिजन कोलिजन आ गया। हम्म, देखो अभी फिर से कोलिजन आ गया। तो एक कोलिजन का लॉजिक तो चल रहा है। अब जब कोलिजन होता है ना तो सांप की लेंथ बढ़ती है। तो अभी सांप की लेंथ मैं अभी दो कर देता हूँ इनिशियली, और यहाँ पे हमें क्या करना है, इसकी जो लेंथ है उसको बढ़ाना है। अब स्नेक में ना ऐसे तो मेथड डाल देते हैं इंक्रीज लेंथ वाली, ताकि जब इंक्रीज लेंथ होती है ना सांप की तो दो चीज़ें होती है। देखो मैं बताता हूँ, एक तो ऑब्वियस है आपको उसका लेंथ पैरामीटर, देखो ये स्नेक यहाँ पे है, ठीक है, उसकी लेंथ बढ़ानी है, लेकिन आपको एक्स और वाई एक नया लेंथ बढ़ना मतलब एक नया ब्लॉक आ गया भाई, तो आपको एक्स एंड वाई भी बढ़ाना है। तो है ना एक्स और वाई में आपको एक वैल्यू डालनी है। तो मैं ऐसे अभी नेगेटिव डाल रहा हूँ, इट्स अ रैंडम वैल्यू, लेकिन उस वो वैल्यू कैलकुलेट हो जाएगी बाद में इस वाले इस वाले कोड में। तो आप समझ गए होंगे कि इंक्रीज लेंथ करना मतलब लेंथ पैरामीटर करने से नहीं चलेगा, आपको एक्स और वाई एक एक नए एलिमेंट भी डालने पड़ेंगे। तो हम कोलिजन में अब ये इंक्रीज लेंथ फंक्शन जो है ना वो डाल देते हैं। ओके चलो इतना कोड तो हम टेस्ट कर ले। देखो अभी दो लेंथ है, मैं जब स्नेक इसको apple को हिट करूंगा ना तो दो की बजाय तीन होना चाहिए। ओके ओ एक्चुअली ये लॉजिक में कुछ तो लफड़ा हो रहा है, होल्ड ऑन, कुछ तो गड़बड़ हो रही है। ये आ गया।
Hmm, I think there is some problem, so let's debug that problem. I think problem ये हो रही है कि हमें है ना ये चीज़ सिर्फ एक्स ज़ीरो से ही चेक करनी है आई थिंक, क्योंकि सारे ब्लॉक के साथ चेक है ना सारे ब्लॉक का कोलिजन होता है और उ-, उतनी लेंथ तो इसकी बढ़ने ही वाली है, राइट। तो मैं सिर्फ और सिर्फ हेड को ही चेक करता हूँ यहाँ पे। ये कितनी हुई, चार हो गई, एक दो तीन चार पाँच छः, अच्छा ये हो गई। आई थिंक ये दो दो बढ़ रहा है। Let's see what's going on again here. मैंने डिबग किया तो पता चला कि ये जो लूप है ना इसके अंदर वो दो बार इसको इमीडिएटली फास्ट कॉल कर रहा है, उसकी वजह से ये इंक्रीज लेंथ दो बार हो रही है। तो हम क्या करेंगे, और वैसे भी हमें जब भी सांप apple खाता है तो उसको हमें apple को रैंडम पोजीशन पे दूसरे पोजीशन पे मूव करवाना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक दूसरा एक फंक्शन देंगे कि मूव, मूव का मतलब कि move at a some different random position, right. तो यहाँ पे स्नेक के अंदर हम एक मूव फंक्शन डाल देते हैं जहाँ पे हम उसके एक्स और वाई को एक रैंडम पोजीशन पे मूव करवाएंगे। अब रैंडम पोजीशन कौन सी होती है? वेल, हमें देखिए थोड़ा मैथ करते हैं। हमारे पास है, हमारा जो विंडो है ना उसकी साइज है thousand by eight hundred, okay. तो थाउजेंड एक्स डायरेक्शन में है, apple की साइज है फोर्टी, हम्म, तो we have twenty five blocks it can move. तो अगर ट्वेंटी फिफ्थ में मूव कराएंगे ना तो वो बाहर निकल जाएगा। तो इसलिए मैं ये करता हूँ कि उसको कोई रैंडम लाइक वन और ट्वेंटी फोर जो ब्लॉक है, वन और ट्वेंटी फाइव में भी और ट्वेंटी फोर, उसमें हम मूव करवाएंगे। और जो वाई है, ठीक है, तो ये ट्वेंटी फाइव हो गया। तो मैं क्या करता हूँ, एक रैंडम, रैंडम जो मॉड्यूल है पाइथन में उसको हम इंपोर्ट कर देते हैं। रैंडम मॉड्यूल में एक रैंडम डॉट रैंड इंट करके फंक्शन है, देखो इंपोर्ट रैंडम।
पता नहीं ये कंसोल में क्या हो गया, मैं ना आइडल यूज़ कर देता हूँ। एक आइडल करके भी, ये आइडल में भी सेम चीज़ आप कर सकते हो। तो मैंने किया import random, random dot rand int. अगर आप एक और दस करोगे ना तो एक और दस के बीच का ये रैंडम नंबर आपको देता है। तो हमें यहाँ पे रैंडम नंबर चाहिए एक और पच्चीस के बीच का। So here random dot randint एक और पच्चीस, उसके बीच का हमें नंबर चाहिए, राइट। कंट्रोल ऐसे क्लिक करोगे तो ये रैंडम का पूरा जो भी है वो ओके। नाउ वो हो गया पच्चीस बिकॉज थाउजेंड। अब वाई जो हमारा विड्थ है विंडो का एट हंड्रेड है और उसको फोर्टी डिवाइड करोगे तो आएगा ट्वेंटी, तो वो भी हम ट्वेंटी का रैंडम नंबर डाल देते हैं यहाँ पे। और अगर चीज़ों को फार राइट में मूव नहीं करवाना है तो नाइनटीन और एक कम भी करवा सकते हो। और इनटू साइज, अब साइज मतलब हमें अगर दो ब्लॉक मूव करवाना है, तीन ब्लॉक, तो इसकी साइज है फोर्टी, तो तीन ब्लॉक मतलब फोर्टी फोर्टी फोर्टी, तो वन ट्वेंटी हो गया। तो अगर ये देखो, मैं मैं आपको दिखाता हूँ एक्चुअली क्या होगा। मैं ये करूँगा ना, और साइज अपनी फोर्टी है, राइट। देखो ये रैंडमली ये सारी पोजीशन देगा और सारी पोजीशन वो फोर्टी के मल्टीपल में है। एटी फोर्टी का मल्टीपल है, फोर हंड्रेड, तो हम वही करवा रहे हैं, ओके। और ये मूव करने के बाद हम अपने प्रोग्राम को रन करते हैं, देखते हैं क्या हो रहा है actually. Okay, apple object has no attribute move. अच्छा, मैंने ये स्नेक में डाल दिया, अच्छा ये प्रॉब्लम यहाँ पे apple में ये आना चाहिए था, अभी apple में आ गया। रन कर देते हैं, देखो, हाँ देखा, अभी दो उसका साइज था, अभी तीन हो गया। देखो तीन साइज है, अभी फिर से मैं apple को खाता हूँ तो तीन का चार हो जाएगा। अच्छा फिर से कुछ गड़बड़ हो रही है, let's see what it is. Okay, मैंने ये पाया कि अगर मैं पहले वाली फोर लूप डालूँ ना जिसमें मैं सारे ब्लॉक के साथ कोलिजन करवाऊँ तो ये प्रोग्राम वर्क होता है। तो देखो अगर मैं ये फोर लूप करवा देता हूँ तो यहाँ पे तीन ब्लॉक हो गए।
देखा, चार ब्लॉक। तो जैसे ही आप apple खाते हो स्नेक की साइज जो है वो बढ़ती है। देखो चार में से अभी ये हो गया, पाँच हो जाएगा, पाँच में से हो जाएगा छः, एटसेट्रा। अब हम स्कोर को भी डिस्प्ले करते हैं। स्कोर मतलब जिसके apple की जितनी लेंथ है ना वही आपका स्कोर है, राइट। तो वो स्कोर हम ऐसा करते हैं, यहाँ पे गेम में ही डाल देते हैं एक फंक्शन के भैया डिस्प्ले स्कोर। तो इस फंक्शन का काम है स्कोर को डिस्प्ले करना, और वो हम यहाँ पे डाल देंगे apple, और वो ड्रॉ करने के बाद हम स्कोर डिस्प्ले कर देंगे। और वो करने के बाद हमें एक्चुअली है ना, हमें pygame डिस्प्ले फ्लिप करना पड़ेगा, क्योंकि जब भी आप कुछ नया पेंट करते हो तो आपको ये फ्लिप फंक्शन कॉल करना पड़ता है। अब स्कोर को डिस्प्ले कैसे करें? वेल, पाई pygame में एक मॉड्यूल है कॉल सिसफॉन्ट। तो वो सिसफॉन्ट मॉड्यूल में आप कौन से फॉन्ट में स्कोर डालना है वो आप कर सकते हो। ये फॉन्ट की साइज है और उसको एक स्कोर वेरिएबल में हम क्रिएट कर देंगे इस तरीके से। तो ये फॉन्ट जो क्रिएट किया उसको रेंडर करेगा, और जो ये पाइथन फॉर्मेट स्ट्रिंग का मैं यूज़ कर रहा हूँ, तो अपना स्कोर कुछ नहीं है, वो स्नेक की जो लेंथ है ना वही अपना स्कोर है, ठीक है। और ये वाला है तुम्हारा पोजीशन कि कौन सी पोजीशन पे आपको, नहीं ये आपका कलर है एक्चुअली, राइट। तो आरजीबी कलर अगर आपको सारा वाइट रखना है तो 255, 255, 255 रख दो तो पूरा वाइट हो जाएगा, ओके। और उसको डिस्प्ले करने के लिए किसी भी चीज़ को आपको सरफेस पे डालना है ना तो ब्लिट फंक्शन ही है स्टैंडर्ड, कि मुझे इसको यहाँ पे डालना है कौन सी पोजीशन पे, वेल टॉप राइट कॉर्नर पे, तो मतलब एक्स तुम्हारा बढ़ेगा और वाई इतना सारा नहीं होगा, ठीक है। तो अब अब हम जब इसको रन करेंगे तो देखो स्कोर दो, मतलब सांप की साइज जो है ना वही दो है। देखो अभी देखो तीन हो गया, सांप की साइज जैसे बढ़ेगी अपना स्कोर बढ़ जाएगा। देखो यहाँ पे हो गया चार। ऑलराइट, इसके सेशन में इतना ही है। हम थोड़ा ये वाला लॉजिक थोड़ा रिफाइन कर देंगे नेक्स्ट सेशन में, और सांप अपने आप को जब कोलाइड होता है ना, जब आप गेम हार जाते हो, उसका लॉजिक लिखेंगे हम। मैंने इस लॉजिक को फिर से मैंने फॉर लूप निकाल के यहाँ पे स्नेक का हेड रख दिया और इस बार ये चल रहा है। तो लुक्स लाइक लास्ट टाइम कुछ इश्यू था, लेकिन अगर आप देखें यहाँ पे देखो तीन हो गया स्कोर, अभी हो जाएगा चार, अभी हो जाएगा पाँच, देखा। तो फॉर लूप की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ हेड के साथ ही कोलिजन अपना चेक करवाना है।